Good morning, my dear students. Hope all are fine. Welcome to our new academic year. Students, आज के क्लास में हम लोग एक बहुत ही प्यारी सी कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है मेरा प्यारा देश महान। यह कविता देश प्रेम से युक्त कविता है। इसमें हमें अपने देश की विशेषता को अत्यंत ही मोहक ढंग से बताया गया है। तो मैं इस कविता की पंक्तियों को पढ़ने जा रही हूँ। आप लोग ध्यानपूर्वक अपनी बुक में देखोगे और मेरे पीछे दोहराओगे। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। यहाँ न कोई ऊंचा नीचा, देश हमारा एक बगीचा। रंग बिरंगे फूलों जैसे हम सारे इंसान। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। वीर शहीदों ने दिलवाई भारत को आज़ादी। वीर शहीदों ने दिलवाई भारत को आज़ादी। बलिदानों की कथा सुनाती अपनी प्यारी दादी। मैं हूँ भारत माँ का लाल, है मुझको अभिमान। मैं हूँ भारत माँ का लाल, है मुझको अभिमान। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। स्टूडेंट्स, इस कविता के कुछ कठिन शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं जो इस प्रकार से है। महान, महान का अर्थ है सबसे अच्छा। इंसान, आदमी। शहीद, देश के लिए मरने वाला। बलिदान, देश के लिए मरना। अभिमान, गर्व। अब मैं इस कविता के पंक्तियों का अर्थ बताऊंगी, आप लोग ध्यानपूर्वक सुनोगे। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। यहाँ ना कोई ऊंचा नीचा, देश हमारा एक बगीचा। रंग बिरंगे फूलों जैसे हम सारे इंसान। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। स्टूडेंट्स, हमारे देश का नाम क्या है? हमारे देश का नाम है भारत। हम लोग बगीचे में जाते हैं ना, वहाँ हम लोग क्या देखते हैं? बहुत सारे रंग बिरंगे फूल, अलग-अलग कलर के अलग अलग कलर के फूल होते, कोई बड़ा होता है, कोई छोटा होता है, कोई पेड़ बड़े होते हैं, कोई पेड़ बहुत छोटे होते, लेकिन सब कुछ देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। सबको बगीचे में जाना बहुत ही पसंद होता है। तो हमारा देश जो है, इसी तरह से एक बगीचे के समान है। यहाँ पर हमारे देश को एक बगीचा कहा गया है। क्यों? क्योंकि हमारे देश में भी तरह तरह के लोग रहते हैं। अलग अलग जाति, धर्म, वेशभूषा के लोग रहते हैं। किंतु अलग अलग होने के बावजूद हमारे देश में कोई भी ऊंचा नीचा नहीं है, सभी एक समान है। सभी को एक समान अधिकार मिले हैं, सभी को एक समान प्यार मिला है। तो इसलिए हमारा देश जो है प्यारा देश है और हमारा भारत देश महान है। वीर शहीदों ने दिलवाई भारत को आज़ादी, बलिदानों की कथा सुनाती अपनी प्यारी दादी। हमारा देश जो भारत है वह बहुत पहले अंग्रेज़ों का गुलाम था। उसने अंग्रेज़ों बहुत सारे वीर शहीदों ने भारत को आज़ादी दिलवाई है। बहुत सारे वीर शहीदों में नाम है जैसे चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, महात्मा गांधी के प्रयासों से जो है हमें आज़ादी मिली है। तो अनेक वीर शहीदों ने भारत को आज़ादी दिलवाई है। बलिदानों की कथा सुनाती अपनी प्यारी दादी। दादी हमें क्या करती है? कहानियाँ सुनाती है ना। तो बलिदान, जिन्होंने हमारे देश के लिए अपना बलिदान दे दिया, अपना, अपनी जान दे दी, उसकी कहानी हमें दादी सुनाती है। मैं हूँ भारत माँ का लाल, है मुझको अभिमान। मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। मैं हूँ भारत माँ का लाल, हम सभी क्या है भारत माँ के बच्चे हैं। हम सभी भारत माँ के बच्चे हैं, है मुझको अभिमान। हमारे, हमें क्या है अपनी भारत माँ पर गर्व है कि हम उनके बच्चे हैं। क्यों? क्योंकि भारत माँ जो है हमें बहुत प्यार करती है। और इस भारत में अनेक धर्म के लोग, जाति के धर्म के लोग हैं, अनेक जाति के लोग हैं, धर्म के लोग हैं, अलग अलग तरह के लोग हैं, लेकिन फिर भी हमारे देश में एकता है, प्रेम है। जब कभी दुश्मन हमारे देश पे हमला करता है या दुश्मन आ, आते हैं तो सभी एक होकर देश के लिए कार्य करते हैं। और हमारे, इसलिए हमें अपनी भारत माता पर गर्व है कि हम उसके बच्चे हैं।
मेरा प्यारा देश महान, मेरा भारत देश महान। हमारा देश भारत जो है बहुत ही प्यारा है, महान है। तो इस कविता से हमें यह सीख मिलती है, यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने देश को प्यार करना चाहिए, क्योंकि हमारे देश से अच्छा और कुछ भी नहीं है। हमें मिलजुल कर रहना चाहिए और प्रेम से रहना चाहिए। I hope students आपको यह कविता अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप लोग इस कविता को अपने बुक से पढ़ोगे और याद करोगे। Thank you students.